अगर तुमने भी बिना नहाए धोए सुबह सुबह उठकर Salaar के टीजर को ठीक पांच बज के बारह मिनट पर ही देखा है तो congratulations, you are officially declared as the greatest fan of KGF universe. तालियां हो गया। अब बात टीजर की करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। आदि पुरुष में अपना नाम खराब करने के बाद Prabhaas लेकर आए हैं अपना नया प्रोजेक्ट जो KGF Universe से जुड़ा हुआ है। एंड सच बोलूं तो मेकर्स का कॉन्फिडेंस देखो भाई साहब, जो पहली बार इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के किसी डायरेक्टर या मेकर ने ऐसी हिम्मत की है कि सुबह पांच बजे को टीजर लेकर आए, जबकि पांच बजे तो लोग अपनी गहरी नींद में होते हैं। लेकिन ये सुबह सुबह वाला फंडा KGF के टाइम में भी काम आया था, जब फर्स्ट डे फर्स्ट शो सुबह चार बजे का लगाया था और वो भी हाउसफुल था। भाई इसे बोलते हैं क्रेज। बात करें टीजर की तो Prabhaas का लुक यहाँ आधा अधूरा ही रिवील होता है। काश ऐसा फ्रंट लुक भी रिवील होता तो बढ़िया होता और एक आध डायलॉग भी दे देते तो और भी अच्छा होता, लेकिन कोई ना, हम लोग फैंस हैं, काम चला लेंगे। एंड साथ में Music जो KGF से काफी ज्यादा हटके है, नया फ्रेश एंड डिफरेंट साउंड कर रहा है, but at the same time जो बैकग्राउंड्स दिखाए जा रहे हैं, जो कलर स्कीम यूज की है, वो पूरी तरह जस्टिफाई करती है KGF के यूनिवर्स को। बट जैसे लोग यहाँ दिखाए जा रहे हैं, ये किसी अफ्रीकन कंट्री का पार्ट लग रहा है, जिससे काफी सारी थियरीज बाहर निकल कर आ सकती है, जिसके ऊपर अपन अलग से वीडियो भी बनाएंगे। एंड ये Salaar कोई सिर्फ एक फिल्म नहीं होने वाली, 28 सितंबर को इसका actually first part cease fire आएगा। सो ये फिल्म एक से ज्यादा पार्ट में बनेगी। साथ ही में अगर आपको Salaar का मीनिंग नहीं पता तो ये एक्चुअली एक मुस्लिम वर्ड है, तो प्रोबेबली Prabhaas का कैरेक्टर इसमें एक मुस्लिम का होगा। साथ ही Salaar का मीनिंग होता है लीडर। लेकिन खुद Prashanth Neel ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा था कि Salaar means the right hand man of a king, a general. तो Salaar एक ऐसा इंसान है जो अपने राजा का सबसे वफादार है और राजा के बाद का लीडर भी। और राजा कौन है ये तो शायद ही मुझे बताने की जरूरत पड़े। वैसे इस मूवी का बजट अप्रोक्सीमेटली 200 करोड़ बताया जा रहा है एंड ये कितना सही कितना गलत है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन 100 करोड़ में बनी KGF 2 में अगर Prabhaas होते तो उसका भी बजट 200 करोड़ ही होता। बाकी Prabhaas का स्टारडम इतना है कि वो पहले दिन में ही सारे के सारे थिएटर्स हाउसफुल करवा सकते हैं। ऊपर से KGF का नाम तो वैसे भी जुड़ गया है, तो अभी पहला शो अगर रात के 3 बजे भी लगाओगे तो भी वो हाउसफुल ही जाएगा। टीजर में जो डायलॉग मारा गया है वो काफी अच्छा लगा कि लायन, चीता, टाइगर, एलिफेंट बहुत ज्यादा डेंजरस है, लेकिन जुरासिक पार्क में नहीं। सो यहाँ Salaar को सीधा सीधा डायनासोर से कंपेयर किया गया है, सबसे डेंजरस वाला डायनासोर। पूरे टीजर की लेंथ सिर्फ 1 मिनट 46 सेकंड की है, जिसमें जो रिक्वायर्ड है बस वही हमें दिखाया गया है और बहुत कुछ छिपाया भी गया है। ओवरऑल लुक एंड फील काफी अच्छा लग रहा है और बहुत से लोग फिलहाल इसे KGF के साथ भी कंपेयर करेंगे, जो कि ऑब्वियस है। बट मैं करूंगा इसके ट्रेलर का इंतजार, क्योंकि मूवी को रिलीज होने में ज्यादा टाइम नहीं बचा। ऐसे फटाफट से ट्रेलर भी आ जाए तो मजा आ जाएगा। बाकी आपकी क्या राय है इस टीजर को देखकर मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।